नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। स्वागत है आप सभी को एकलव्य 3.0 में, जहां हम प्रिपरेशन करते हैं cuet 2024 के लिए। और जो भी बच्चे बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर या फिर एग्रीकल्चर एलाइड फील्ड में अपना कैरियर परस्यू करना चाहते हैं तो उन सभी के लिए जो एग्रीकल्चर डोमेन क्लासेस जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो उसी एग्रीकल्चर डोमेन को 75 डेज cuet चैलेंज के अंतर्गत कंप्लीट करने के तहत में आज जो है आप लोग का एग्रीकल्चर का तीसवां दिन और Animal Husbandry का जो है दूसरा लेक्चर है, ठीक है। आपका Animal Husbandry का इससे पहले वाले लेक्चर में हमने आपको फीडिंग एस्पेक्ट्स के बारे में बात किया था, फिर ओवरऑल एक Animal Husbandry की क्या syllabus है, किन-किन चीज़ों के बारे में हमें अध्ययन करना चाहिए, उसके साथ-साथ जो है हम लोगों ने आपको Animal Husbandry के साथ डेयरी टेक्नोलॉजी में क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में बातें करी थी, ठीक है। अब आज की जो सेशन है बच्चों, उसमें हम लोग बात करने वाले हैं आपके साथ टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट ऑफ एनिमल्स, जो भी आपके syllabus में दिए गए हैं, रूमिनेंट एनिमल्स, उसके बाद पोल्ट्री, इन सभी के बारे में जो है हम लोग एक टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट के बारे में पहले बातें करेंगे। फिर हम लोग बात करेंगे बच्चों ब्रीड्स ऑफ एनिमल्स के बारे में, जिसमें काउ, बफेलो, इन सब के अलग-अलग ब्रीड्स वगैरह के बारे में बातें होंगी, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं बच्चों आज की लेक्चर, जिसमें हम लोग सबसे पहले बात करने वाले हैं आपके साथ ब्रीड्स ऑफ एनिमल्स के टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट के बारे में, ठीक है। तो सभी लोगों को गुड मॉर्निंग, राधे राधे, हर हर महादेव, नमस्ते, राम राम सभी लोगों को, जय श्री कृष्णा, राधे राधे बच्चों, good morning, good morning Anshu Yadav, Khushboo Pal, Aditi Ghosh, good morning सभी लोगों को। चलिए शुरुआत करते हैं बच्चों, जितेंद्र कुमार गुड मॉर्निंग। तो सभी लोग एक बार जोर तोड़ से जो है सेशन को शेयर कर दीजिए अपने आस पड़ोस में सभी लोगों को, जो भी एग्रीकल्चर पढ़ना चाहते हैं या जिनको भी Animal Husbandry अर्थात पशुपालन में इंटरेस्ट, उन सभी को जो है एक बार जोर तोड़ से सेशन को शेयर कर दीजिए। फिर हम लोग जो है आज की सेशन का शुरुआत करेंगे, आज की सेशन का आगाज करेंगे, ठीक है। तो चलिए बच्चों शुरुआत करते हैं बच्चों बिना टाइम वेस्ट किए। तो चलो सबसे पहले जो है हम लोग बात करेंगे बच्चों यहाँ पे आपका टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट में सबसे पहले वर्गीकरण की बातें करेंगे। तो जैसे जो भी हम लोग डोमेस्टिक एनिमल्स की बात करें, अगर आपके syllabus में जो है तीन एनिमल्स जो है दिया हुआ है, काउ दिया है, बफेलो दिया है बच्चों, और आपका जो है पोल्ट्री दिया हुआ है, ठीक है, पोल्ट्री दिया हुआ है, पोल्ट्री यानी कि जो है आपका यहाँ पे बर्ड्स वगैरह के बारे में, ये तीन चीजें जो है आपके syllabus में दिया गया है। इन्हीं तीनों के ब्रीड्स और नस्लों के बारे में हम लोगों को यहाँ पे डिस्कस करना है। अगर हम देखेंगे काउ, बफेलो है ना, तो इन सब में आपको जैसे देखोगे इन सब के जेनस, स्पेसीज, फैमिली, ऑर्डर, इन सबसे जो है काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। और एक चीज और आपको क्या पता होना चाहिए, जैसे किसी भी तरह का हम लोग करते हैं तो kingdom, phylum, KPC of general science इस तरीके से होता है, ठीक है। अब केपीसी किंगडम है ना, उसके बाद आपका क्या होगा, पी से आपका फाइलम हो जाएगा, प्लांट एनिमल की केस है तो, सी से आपका क्लास हो जाएगा, ओ से आपका ऑर्डर हो जाएगा, एफ से आपका फैमिली हो जाएगा, है ना, जी से आपका जेनस हो जाएगा और एस से आपका स्पेसीज हो जाएगा। तो कुल मिला के यही क्रमानुसार जो है आप किसी भी तरह के जीव का जब हम लोग वर्गीकरण करते हैं या टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट की जब भी बात होती है तो वो ऑर्डर आपका केपीसी ऑफ जनरल साइंस इस तरीके से याद चलो चलिए आगे बात करते हैं फिर नेक्स्ट पॉइंट के तरफ, अगला पॉइंट के तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले जो है एक बार, हाँ ये जो आपको ये सीक्वेंस है, ये सीक्वेंस आप लोग बायोलॉजी में भी पढ़ते हो कि कैसे केपीसी ऑफ जनरल साइंस कैसे। अब इसी में जैसे प्लांट की वर्गीकरण करना होगा तो फाइलम के जगह पे आपका क्या हो जाएगा, डिवीजन हो जाएगा, और केडीसी ऑफ जनरल साइंस, इस तरीके से आप इसको जो है निमोनिक्स बना के प्रिपेयर कर सकते हो। अब जो भी एनिमल्स हम लोग को पढ़ना है वो सारे आपके किंगडम एनिमलिया से बिलोंग करते हैं। फाइलम उनका कोर डाटा, कोर डाटा का मतलब क्या होता है, जिनके पीछे आपकी जो है रीढ़ की हड्डी अर्थात बैकबोन की जो बात करते हैं तो उसी की बात होती है। तो उसकी हम लोग जब भी बात करते हैं फाइलम की तो वो हमारा क्या हो जाएगा, विथ बैकबोन, जिसके पास पीछे रीढ़ की हड्डी जो होती है ना वो प्रेजेंट रहेगा, उसी को हम लोग क्या कहेंगे बच्चों, फाइलम कोर्डाटा के अंदर रखेंगे। अब इसके बाद सब फाइलम क्या है, वर्टिब्राटा, ठीक है। सब फाइलम जो है इसका क्या हो जाएगा, वर्टिब्रेट। इनके पास भी क्या होता है, वर्टिब्रेट का मतलब भी आपका जो पीठ के पीछे अगर देखोगे रीढ़ पे तो ये हड्डी अगर प्रेजेंट रहेगा तो इन सब के वर्टिब्रल कोलुम प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है बच्चों, वर्टिब्रल कोलुम प्रेजेंट होता है, वर्टिब्रल कोलुम इसको कहा जाता है, वर्टिब्रल कोलुम जो है आपका प्रेजेंट होता है। तो इस बेसिस पे जो हम लोग यहाँ पे बातें करते हैं। अब नेक्स्ट क्लास की अगर बात करोगे तो ये हमारा मैमलिया क्लास से बिलोंग करता है। मैमलिया का एक ही मतलब होता है कि जो डायरेक्ट बर्थ दे दे और अपनी यंग वंस, जो उनकी नवजात बच्चे रहते, जो नवजात शिशु रहती है, उन सभी को जो है वो क्या करते हैं, मुख्य रूप से अगर देखोगे तो अपना मिल्क फीड करते हैं, ठीक है, दूध पिलाते हैं, ठीक। तो इस तरह के जो एनिमल्स होते हैं that that give direct birth to their young ones और फीड देम their milk, अपने दूध जो है उनको पिलाते हैं, तो सकल their young ones, इसको ही हम लोग किस कैटेगरी में रखा गया है बच्चों, तो उसको जो है मैमल यानी कि मैमलिया के कैटेगरी में जो है उसको कैटेगराइज करके रखा गया है, ठीक है। अगला बात करेंगे बच्चों सब क्लास के बारे में। सब क्लास क्या है, यूथेरिया। यूथेरिया का मतलब क्या होता है, फीमेल विथ प्लासेंटा, यानी कि अगर किसी मादा के अंदर जैसे प्लासेंटा मतलब ऐसे पार्ट होता है, ठीक है, जैसे अब जब आपने देखा होगा अगर गाय या फिर भैंस को बच्चा जब देती है उस समय अगर देखा होगा तो वहाँ पे आपको प्लासेंटा और ये सारी चीज़ें दिखती है। तो यूथेरिया मतलब क्या होता है कि फीमेल विथ प्लासेंटा, क्योंकि यहाँ पर भी आपका जो है प्लासेंटा का प्रेजेंस होता है। उसके बाद अंगीकुलाटा, अंगीकुलाटा मतलब हुफ्ड एनिमल्स। हुफ्ड मतलब क्या होता है, खूड़, जिन पशुओं के खूड़ होते हैं ना उनको बेसिकली जो है हुफ्ड एनिमल्स कहा जाता है, यानी कि अंगीकुलाटा। अंगीकुलाटा का मतलब क्या होगा, उनके जैसे खूड़ होंगे, ठीक है, हुफ वहां पे रहेगा, ठीक। अगला बात करते हैं, अब इसी को जो है सब ऑर्डर में इसको वर्गीकरण किया गया, सब पार्ट में डिवाइड किया गया है आर्टियोडेक्टाइल्स। अब आर्टियोडेक्टाइल्स मतलब हुफ्ड एनिमल्स या इवन टोड। इवन टोड मतलब क्या होता है, समान तारे, जैसे हुफ, हुफ तो रहेगा लेकिन जैसे उबर खाबर नहीं, एकदम एक तरीके की जो है इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा। इवन टोड या फिर जो है हुफ्ड एनिमल्स को जो है आर्टियोडेक्टाइल्स में रखा गया है। अब अगर हम लोग बच्चों इसी तरीके से जो आर्टियोडेक्टाइल्स था अरसद कैलस, इसमें हम लोग अगर बात करेंगे सम पैर क्या उंगली या फिर खूर वाले जानवर जो है इसमें आते हैं। अपने बच्चों को दूध चुसाने वाले जो एनिमल्स होंगे वो सब हमारे किसमें आएंगे, अपने बच्चे को दूध चुसाने वाले जो एनिमल्स होंगे वो सब हमारे मैमलिया में आएंगे। कसेरुका कहते हैं, रीढ़ की जिसकी हड्डी रहेगा उसको कोर्डाटा के अंदर, एनिमलिया है ना। यूथेरिया मतलब प्लासेंटा के साथ जो महिला रहेंगी उन सब में, जैसे जो फीमेल्स रहेंगे उनके पास वहां पे क्या होगा बच्चों, यहाँ पे अनुज सावनी पूछ रहे हैं सर थोड़ा टाइम टेबल बता दीजिए ऑल सब्जेक्ट का। बाबू सारे सब्जेक्ट का टाइम टेबल आप कम्युनिटी पोस्ट, जैसे आप यूट्यूब चैनल पे आप लाइव लेक्चर्स देख रहे हो वहीं पर बगल में आप कम्युनिटी पोस्ट पे जैसे जाओगे आपकी रेगुलर क्लास की टाइम टेबल जो है वहाँ पे अपडेट होती है और ऑलमोस्ट वही सिमिलर ही रहता है हर दिन। तो आप एक बार जाके वहाँ पे टाइम टेबल देख लोगे ना, आपकी सारी क्लासेस का जो है टाइम टेबल का अंदाज़ा लग जाएगा। एग्रीकल्चर अभी होती है, बायोलॉजी ये सब चीज़ें आपकी शाम के टाइम, इवनिंग आफ्टरनून टाइम में होती है, केमिस्ट्री और फिजिक्स जो आपके शाम के टाइम में होती है। तो इस तरीके से सारा कुछ का वहाँ पे टाइम टेबल दिया हुआ है, उसी अकॉर्डिंग आप अपने प्रिपरेशन को एक्सेल कर सकते हो, ठीक है। अनुज सावनी, चलिए आगे बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट इसके वर्गीकरण के बाद अगला बात करेंगे। अब जो है बच्चों इसको तीन अलग-अलग ग्रुप में, सब ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। अब अगर ग्रुप वन देखेंगे तो ये है हमारा सुइना। सुइना ग्रुप मतलब डोमेस्टिक पिग, जो आपके जो घर पालुआ सुअर रहते हैं ये सब हमारे जो है सुइना ग्रुप से बिलोंग करेंगे। इसी तरीके से दूसरा जो हम लोग का ग्रुप है बच्चों यहाँ पे, ये है पेकोरा ग्रुप। अब पेकोरा मतलब जितने भी आपके रूमिनेंट एनिमल्स होते हैं, जो रूमिनेंट मतलब जिनका पेट जो है चार भाग में विभाजित होता है, वो सब एनिमल्स हमारे इसमें आ जाएंगे। जैसे कि आपका यहाँ पे गाय भैंस है ना, उसके बाद जो है आपका सीप और गोट, ये चार चीज जो है मुख्य रूप से आपका इसमें आ जाएगा। तीसरा ग्रुप जो हम लोग देख रहे हैं वो है टाइलोपोडा, जिसमें आपका कैमल यानी कि ऊंट आ जाएगा, ठीक है। अब जो है बच्चों आपको मेन चीज यहीं से ध्यान देना है, ये जो आपके लिए स्लाइड है ये काफी इंपॉर्टेंट स्लाइड है, ठीक है। देखिए जैसे कि आप कह रहे हो ना कि जैसे अब सर बस CUET के लिए चार महीने रह गए हैं और बहुत डर लग रहा है, तो देखो हमेशा जो है आप जैसे जो भी बच्चे हैं, जैसे अगर आप लोग वरदान बैच में एनरोल थे या आप किसी और बैच में एनरोल थे, तो जब से आपने पढ़ रहा है कॉन्टिन्यूसली आप जो है नॉलेज को एक्वायर कर रहे हो, कॉन्सेप्ट को एक्वायर कर रहे हो, और जब आपके सारे कॉन्सेप्ट्स आपके दिमाग में एक्वायर हो चुके हैं तो अब बस आपको क्या करना है, एक ही चीज करना है, रिवाइज और उसके बाद MCQ practice, revise and practice, क्योंकि आपने ऑलरेडी कॉन्टिन्यूसली रिवीजन करके पढ़ लिख के जो है आपने ऑलरेडी यहाँ पे अपने कॉन्सेप्ट्स को बिल्डअप कर लिए हैं। अब आपको कॉन्सेप्ट्स बिल्डअप करने के बाद करना क्या है, तो बस the only one thing you need to do is revise your concepts and practice the questions. बस यही दो चीज अगर आप ध्यान से करेंगे तो आपके लिए सिलेक्शन को कोई रोक नहीं पाएगा, ठीक है। लेकिन यही जो चार महीने का आखिरी समय है, यही चार महीने का आखिरी समय अगर बच्चा ढंग से नहीं ध्यान दिए और चीज़ों पे कॉन्सेप्ट पे फोकस नहीं किए तो फिर आपका इससे पहले का छः महीने, चार महीने, आठ महीने का मेहनत जो है पूरा पे पानी फिर जाएगा, ठीक है। तो ये जो चार महीने है ना, सारे CUET एस्पिरेंट्स के लिए जो है काफ़ी क्रूशियल टाइम है, क्योंकि यही चार महीना जो आप पढ़ोगे, जो आप समझोगे, जो आप कॉन्सेप्ट रिवाइज करोगे, वही चीज़ और वैसे ही आप एग्जाम में परफॉर्म करोगे। तो ये आने वाला जो चार महीने का समय है ये आप सभी के लिए जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ अदिति, वरदान बैच की हूँ सर, चलो बहुत अच्छा, ठीक है। तो जिस भी बच्चे आप जो भी बैच से हो, ऑलरेडी आपकी क्लासेस आपकी बैच में वरदान बैच तो ऑलमोस्ट बंद हो चुकी है, एडमिशन क्लोज हो चुके हैं। आप लोग का अब जो है हम लोगों ने हौसला बैच शुरू किया है CUET एस्पिरेंट्स के लिए, जिसकी लाइव क्लासेस जो है बच्चों आज से शुरू हो रही है, ठीक है। यानी कि लाइव क्लासेस आपकी हौसला बैच की आज से शुरू हो रही है। तो इसलिए जो भी CUET एस्पिरेंट्स अभी तक तैयारी नहीं किए हो या अभी तक तैयारी नहीं कर पाए हो, उन सभी के लिए जो गुड न्यूज़ क्या है कि आज से बिल्कुल बाइलिंगुअल लैंग्वेज में आपके जो है बोथ लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश में आपकी जो है हम लोग पढ़ाते हैं, बाइलिंगुअल क्लासेस जो है आपकी हौसला बैच की CUET के लिए आज से शुरू हो रहा है, ठीक है। तो आप लोग जो भी बच्चे ज्वाइन करना चाहते हो वो जो है ज्वाइन करके अपनी प्रिपरेशन को एक्सेल कर सकते हैं। अब चलिए बात कर रहे थे हम लोग यहाँ पे जो हुफ्ड एनिमल्स थे, जो खुर वाले पशु थे, उनको तीन अलग अलग ग्रुप में बांटा गया था। सबसे पहला था सुइना, दूसरा था पेकोरा और तीसरा था टाइलोपोडा, ठीक है। अब ये तीनों में जो है बच्चों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सुइना के बारे में, ठीक है। सुइना मतलब आपने यही भी जस्ट देखा था, ये डोमेस्टिक पिग कहा जा रहा था, यानी कि फैमिली क्या हो जाएगी, स्वीडी फैमिली से बिलोंग करता है। अब बच्चों देखो, ठीक है, अब जब बात करते हैं हम लोग फैमिली यहाँ पे स्वीडी, उसके बाद जेनस क्या होगा सुस और स्पेसिस क्या होगा डोमेस्टिकस, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप लोगों को दूसरा हम लोग बात अगर करेंगे यहाँ पे पेकोरा में फैमिली क्या होगा बोविडी, जीनस क्या है बोविस या फिर बॉस, स्पेसिस क्या है इंडिकस। अब यहाँ पर देखो जैसे दो तरह के गाय होते हैं, एक आपका देसी और दूसरा आपका विदेशी, ठीक है। अब देसी और विदेशी में जब बात होगी यहाँ पे बेटा, तो एक चीज को समझो कि जो बोविस इंडिकस चाहे बॉस इंडिकस जो है वो हमारा देसी है, देसी जो हम लोग का जानवर जो होता है उसको हम लोग बॉस इंडिकस कहते हैं। इसी तरीके से जो दूसरा है बच्चों वो है आपका बॉस टॉरस। अब बॉस टॉरस जो है वो हमारा क्या है, एग्जॉटिक या फिर हम्पलेस कैटल है, ठीक है। और जो इंडियन कैटल है वो हमारा हम्प्ड कैटल होता है, यानी कि जो भारतीय जो मूल के गाय होते हैं इन सब की अगर बात करोगे तो इनके ऊपर आपको हम्प यानी कि कुबड़ जो है देखने को मिलेगा। जो भी बच्चे अगर देसी गाय आप देखे हो तो वहां पर जो है बच्चों ये चीज आपको देखने को मिलता है, ठीक है। घोस्ट क्या पूछ रहे सर, भी तो नहीं ली, क्या चल रहा है भाई?
क्या प्रॉब्लम चल रही है घोस्ट बताइए। चलो आगे बात करते हैं इंडियन कैटल और हम्प्ड कैटल, मतलब भारतीय जो आपके पशु होंगे, चाहे भारतीय जो गऊ होगी, गाय होगी, उन सब में क्या होगा बच्चों, आपकी कुबड़ की प्रेजेंस होगी। और वही जो विदेशी नस्ल जैसे जर्सी, हॉल्स्टन फ्रीसियन, फ्राइसवाल, ब्राउन स्विस, है ना, इस तरह से जो भी विदेशी नस्ल की बात करते हैं तो उन सब में क्या होगा बच्चों, आपका यहाँ पे कुबड़ नहीं होगा, यानी कि दे विल बी हम्पलेस। तो exotic are humpless and Indians are humped. Bos taurus जो है ये हमारा विदेशी का नाम है और बॉस इंडिकस जो है हमारा ये देसी का नाम है। अब नाम के पीछे ही इंडिकस लगा है तो इंडिकस से आपको समझ में आ जा रहा है कि ये हमारा कैसा नेचर का होगा, देसी होगा कि विदेशी होगा। तो ये आप इजिली जो है कर ले जाओगे कि यहाँ पर क्या होगा, कैसे होगा, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं next point, genus Bubalus bubalis. अब ये जो है बच्चों देखो इंडियन जो बफेलो होती है, इंडियन वाटर बफेलो उनको कहते हैं। अफ्रीकन बफेलो का नाम है बुबैलिस कैपेरिस और अमेरिकन बफेलो का नाम है बुबैलिस बिप्सन बिसन। अब यहाँ पर क्या है आपके अलग-अलग जो है इन सबका अलग-अलग बोटेनिक जूलॉजिकल नेम जो है आप लोगों के दिमाग में होना चाहिए। जैसे अफ्रीकन बफेलो, अब क्वेश्चन क्या पूछ देगा आपको, Indian water buffalo B, African buffalo C, American buffalo, और उधर बुबैलस बुबैलिस बुबैलस बिप्सन बुबैलस कैपेरिज करके दे देगा। तो आपको आपस में जो है मैच द कॉलम करना होगा कि कौन सा किसके साथ जो है यहाँ पे मैच होने वाला है, ठीक। उसके बाद फिर अगला बात करते हैं हम लोग तीसरा एनिमल्स के बारे में, जो कि है गोट या सीप। तो सीप के बारे में अगर देखोगे तो ओविस एरिज, ये हमारा डोमेस्टिक सीप का जूलॉजिकल नेम है, और इस तरह से कैप्रा हिरकस, ये हमारा डोमेस्टिक गोट का नेम है, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर बात करें, आपको मैंने कहा था कि आपके सिलेबस में जो है तीन ही जानवर दिया गया है। काऊ का बारे में, काऊ का क्या होगा, बॉस इंडिकस होगा और बॉस टॉरस होगा, ठीक है। यहाँ पे एक जगह पे मैं रिवाइज करने के लिए आप लोगों को लिख देता हूँ, बॉस टॉरस होगा, ठीक है। उसके बाद जो है तीस, दूसरा चीज जो आपके एग्जाम में दिया गया है आपके सिलेबस में वो है बफेलो। बफेलो में देखोगे तो क्या होगा, बुबैलस बुबैलिस, बुबैलस बुबैलिस। दूसरा हम लोग क्या कह सकते हैं, बुबैलस बिब्सन, बुबैलस बिसन। तीसरा हम लोग क्या कह सकते हैं यहाँ पे, बुबैलस कैपेरीज। तो इस तरीके से तीनों जो है हम लोग का ये उसका हो गया। अब तीसरा जो हम लोग के सिलेबस में दिया गया है बच्चों पोल्ट्री, वो तो हम लोग का बर्ड्स कैटेगरी में आता है। इसका नाम है गैलस गैलस डोमेस्टिका। क्या है, गैलस गैलस डोमेस्टिका, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, गैलस गैलस डोमेस्टिका, ये जो हम लोग का क्या है, पोल्ट्री का नाम है। तो काऊ हो गया, बफेलो हो गया और पोल्ट्री हो गई, ठीक है। Bos indicus, Bos taurus, Bubalus bubalis, Bubalus bison, Bubalus capreus and poultry का क्या हो जाएगा, गैलस गैलस डोमेस्टिका, ठीक है। तो ये तीनों जो है अलग अलग था, ठीक है।
सर मेरा एक डाउट क्वेश्चन है हिमांशु गुप्ता, जो भी डाउट क्वेश्चन है बाबू आप लोग क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में कर दो, मैं जो है देखकर पूछ लूंगा, ठीक है, आप लोग को बता दूंगा। क्लियर? जो भी डाउट है आप लोग कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए, जैसे थोड़े थोड़े समय के अंतराल पे कमेंट देखते हुए मैं उसको डिस्कस कर लूंगा, एंटरटेन कर लूंगा, ठीक है। अब अगला जो ग्रुप हम लोग बात कर रहे हैं वो है टाइलोपोडा, जिसमें फैमिली आपकी कैमिलिडी आती है। अब नाम ही कैमिलिडी है तो ये हमारा जेनस क्या हो जाएगा यहाँ पे, कैमेलस डोमेस्टिकस। अब ये डोनिडोरियस यानी कि वन हम्प्ड कैटल, जिसके एक कुबड़ रहेगी, जैसे ऊंट में भी आप देखोगे वहां पे आपका इस तरीके से जो है आपके यहाँ पे कुबड़ की प्रेजेंस रहती है, ठीक है, इस तरीके से। अब जो है ऊंट में जो कुबड़ रहती है उसको हम लोग क्या कहेंगे, वन हम्प्ड वाले जो होंगे वो अरेबिक कहलाएंगे, डोम-, कैमेलस डोमेस्टिकस या डोनेडोरियस। उसके बाद अगला जो होगा वो हमारा बैक्टीरियनस कहलाएगा, जो टू हम्प्ड या फिर एशियन कैमल होगी। तो जो हमारा एशियाई कैमल होगी, एशियाई ऊंट होगी, ठीक है, उनको जो है हम लोगों को यहाँ पे <clears throat> नहीं, नहीं अदिति नहीं होगा ऐसा कुछ, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं Camelus domesticus, Camelus domesticus, Camelus dolidolius और कैमेलस बैक्टीरियनस, ये दोनों जो है आपके क्या है, अलग-अलग कैमल की प्रजाति है। और एक चीज आप लोग को बता दें कि इंटरनेशनल ईयर 2024 जो है किस चीज के लिए मनाया जा रहा है, ये क्वेश्चन हो सकता है आप लोग को एग्जाम में भी आए। इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमल, चाहे इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स करके जो है आपका कौन सा मनाया जा रहा है, तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स जो है आपका 2024 साल को मनाया जा रहा है। 2024 is declared as international year of camelids. और कैमल्स जो है ना बच्चों आपके डोमिनेंट रूप में मोर देन 90 कंट्रीज में प्रेजेंट है, ठीक है। तो इसलिए जो है इन सब के प्रो, इन सब का जो है प्रमोशन, इन सब के प्रोटेक्शन और इन सब की चीज़ों के लिए जो है मुख्य रूप से आपका 2024 जो है F A O, food and agriculture organisation, जो यूएन का एक डिपार्टमेंट, एक ब्रांच, एक सेक्शन है, वो जो है इस बार 2024 को जो है कैमल में जो है कैमल के लिए जो है यहाँ पे उन्होंने क्या किया है, 2024 को अंकित किया है कि इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमल यानी कि ऊंट के तौर पे जो अंतर्राष्ट्रीय वर्ष जो है इस बार 2024 मनाया जाएगा। तो आप लोग अब कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि 2023 जो है किन चीज़ों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाया गया था, फटाफट कमेंट करके बताइए आप लोग, ठीक है, कि 2023 हमारा किस चीज़ के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाया गया था। 24 मैंने बता दिया कैमेलिड्स के लिए। अब इस तरीके से जब हम लोगों ने देखा, अब बच्चों बात करेंगे हम लोग अलग-अलग एनिमल्स के बारे में। जैसे कि सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे एक चीज जान लो, three chambered stomach omasum lacking, किसमें, कैमल में। कैमल जो होते हैं इन सब में क्या होता है आपका 4 कंपार्टमेंट्स होने चाहिए क्योंकि रूमिनेंट एनिमल्स हैं, लेकिन होता क्या है यहाँ पे 4 कंपार्टमेंट नहीं होते हैं। ऊंट के जो पेट होता है बच्चों वो 3 चैम्बर वाला होता है। जैसे अगर हम बात करेंगे 4 चैम्बर्ड का, ठीक है, जैसे रूमिनेंट्स जो होते हैं रूमिनेंट्स जो होते हैं इनके स्टोमक में क्या होता है, फोर चैम्बर्ड होता है, four chambered stomach, four chambered stomach, चार चैम्बर्ड जो है इसके पेट में जो है डिवाइड होते हैं, फोर चैम्बर्ड स्टोमक। और वो कौन कौन से चैम्बर्स होंगे, तो ए हो जाएगा आपका ओमेसम, क्या हो जाएगा ओमेसम, दूसरा क्या हो जाएगा बेटा एबोमेसम, क्या हो जाएगा एबोमेसम, और तीसरा क्या हो जाएगा बेटा, तीसरा अगर देखोगे तो ओमेसम एबोमेसम, तीसरा हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे अगर देखा जाए तो ओमेसम एबोमेसम के बाद तीसरा हम लोग के लिए हो जाएगा यहाँ पे ओमेसम एबोमेसम, उसके बाद जो है अगला हम लोग बात करेंगे र्यूमेन, और एक और होता है बेटा रेटिकुलम, है ना, रेटिकुलम। तो ये चार जो है आपका, जिसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं रुमांथिका, रुमेन, जठराशय, है ना, आमाशय, इस तरीके से हम लोग इसको अलग अलग नाम दिया गया, जालिका, है ना। तो इन सभी में जो है बच्चों जब हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे आपको बता दें, हाँ 2023 जो है बहुत शानदार, लगभग सभी लोग आंसर करें, प्राइवेट इंसान, Aditi ghost, target B H U, Khushupal, Anshu, Rakhi Kumari, Indian agriculture, सभी लोग जो है इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के बारे में कमेंट किया, बहुत शानदार, ठीक है। मिलेट्स को अर्थात श्री अन्न, यानी कि जो इसको कोर्स सीरियल या फिर जो है इसको हम लोग क्या कहते हैं न्यूट्री सीरियल कहते हैं। तो यही पार्टिकुलर मिलेट्स को प्रोत्साहन करने के लिए या फिर मिलेट्स के प्रबंधन के लिए, इसकी एक्सपोर्ट वैल्यू वगैरह बढ़ाने के लिए, इसके मूल्यवर्धन के लिए जो है आपके इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के तौर पे जो है भारत के रिक्वेस्ट में इंडियन एफ ए ओ ने जो है 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में ड्राफ्ट किया था, ठीक है। तो इसी तरीके से जो है आपका यहाँ पे एक चीज़ और क्या ध्यान देना है बच्चों, यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे four chambered stomach, omasum, abomasum, rumen, reticulum की जो बात कर रहे थे, इसमें सबसे लार्जेस्ट जो चैम्बर होती है वो हमारा क्या होता है, तो रूमेन होता है, लार्जेस्ट पार्ट, क्योंकि जो पेट का, जैसे मैंने कहा ना कि चार भाग में डिवाइड होता है, लेकिन मुख्य भाग जो पेट का होता है वो हमारा रूमेन ऑक्यूपाई करता है, ठीक है। तो चलिए अब आज बात करते हैं नेक्स्ट जो हम लोग का एनिमल है जो कि नॉन रूमिनेंट और हुफ्ड एनिमल्स। अब बच्चा जब बात नॉन रूमिनेंट एनिमल्स की होगी तो इनके अंदर जो है रूमिनेशन साइकिल नहीं पाया जाएगा। रूमिनेशन साइकिल का मतलब एक चीज समझ लीजिए, जिससे होता क्या है, जैसे आपने गाय भैंस वगैरह को देखा होगा, वो जब चरने जाती है अपने खेतों में, तो जब खेत में चरती है तो वो पूरा क्या करती है, पहले तो वो सॉलोइंग का काम करती है, निगलते जाती है, चीजों को निगलते जाती है, ठीक है। उसके बाद निगलने के बाद जब वो अपना पूरा सॉलो कर लेती है तो बाद में जब रेस्टिंग फेज में रहता है, जब आराम करती रहती है, बैठी रहती है, तो उस समय वो वापस से क्या करते हैं, रिगर्गिटेट करके फूड को वापस से अपने माउथ में ले आके उसको चबाती है और फिर उसको सॉलो करती है, निगलती है। तो इस तरह की जो प्रोसेस है जिसमें रिगर्गिटेशन ऑफ फूड हो रहा है, वापस से आपका फूड माउथ में आ रहा है, फिर से उसको चबाया जा रहा है, फिर से वापस से सॉलो किया जा रहा है, तो ये जो प्रोसेस होती है ना, यही हमारा रूमिनेशन या फिर रूमिनेंट एनिमल्स में जो है पाया जाता है। और इसी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, रूमिनेंट साइकिल या रूमिनेशन साइकिल कहते हैं। अब जो पशु के बारे में हम लोग अभी बात करने वाले हैं वो आपका दूसरे ऑर्डर से बिलोंग करता है। दूसरे ऑर्डर कहने का मतलब जो है, ये सब जो एनिमल्स है ये हमारे नॉन रूमिनेंट और हुफ्ड एनिमल्स है। नॉन रूमिनेंट एनिमल्स का मतलब क्या समझ रहे हो आपके? उसको चुवाली नहीं बाबू, जुगाली कहते हैं, जुगाली करने वाले पशु, ठीक है। उसके बाद बात कर रहे थे हम लोग पेरिसियोडेक्टाइल्स। अब पेक्सियोडेक्टाइल्स जो होगा वो हुफ्ड तो होगा, खूंट तो होगी, लेकिन उसका पेट जो है आपका रुमेन रेटिकुलम, एमोमेसम और ओमेसम की तरह चार भाग में विभाजित नहीं होगा। तो उस तरह के एनिमल्स को हम लोग क्या कहेंगे बेटा? नॉन रूमिनेंट कहेंगे, जिसमें फैमिली हमारा कौन सा आता है? इक्विडी आता है। अब ये देखो बच्चों, यहाँ पे इक्विडी जो फैमिली है, इसमें से जैसे हम लोगों ने अभी तक चार फैमिली पढ़ा है, ठीक है। एक हमने पढ़ा स्वीडी, स्वीडी फैमिली से आपका क्या बिलोंग कर रहा था? पिग बिलोंग कर रहा था। दूसरा हमने पढ़ा भैया बोविडी, बोविडी फैमिली से हमारा क्या क्या बिलोंग कर रहा था? तो काउब कर रहा था, बफेलो कर रहा था, सीप कर रहा था, गोट कर रहा था, ठीक है, गोट एंड सीप। उसके बाद जो तीसरा हम लोगों ने पढ़ा फैमिली, वो था बेटा कैमेलिडी। क्या था? कैमेलिडी। अब कैमेलिडी फैमिली से हमारा क्या बिलोंग करता है बाबू? कैमल बिलोंग करता है। उसके बाद नेक्स्ट जो हम लोग देख रहे हैं बेटा वो है हमारा इक्विडी फैमिली। इक्विडी फैमिली से हमारा कौन सा बिलोंग करता है? तो हॉर्स और जो डंकी है बच्चों, ये दोनों हमारा जो है इक्विडी फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। तो ये कुल मिला के जो है ये चार फैमिलीज हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। भले ही सिलेबस में हमारा पिग नहीं दिया है, कैमल नहीं दिया है, लेकिन एक आध क्वेश्चन जो है पिग और कैमल से जो है बच्चों यहाँ पे दिया जाता है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, नहीं है एनिमल तो कोई दिक्कत नहीं भैया, ठीक है। इक्विडी, हॉर्स, डंकी, ये सब चीजें। अब स्वीडी, बोविडी, कैमेलिडी और इक्विडी। अब बच्चों यहाँ पे अगर बात करेंगे इक्विडी फैमिली से तो इक्वस, जेनस और कैबेलस। कैबेलस का मतलब हॉर्स और एसिनस का मतलब डंकी, यानी कि अगर कोई पूछा हॉर्स का बना जूलॉजिकल नेम क्या है तो इक्वस कैबेलस, डंकी का इक्वस एसिनस। इस तरीके से क्या है बच्चों, आपको लगभग हमने पूरे जो एनिमल किंगडम में हम लोग को पढ़ना है, चार पांच पशु जो पढ़ना होता है जनरल लोग पढ़ते हैं, उसके अलावा हम लोगों के सिलेबस में तो मुख्य रूप से तीन ही चीज़ दिया है, काउ, बफेलो और पोल्ट्री, ठीक है। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं बच्चों, आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के तरफ। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं बच्चों, अगर ब्रीड्स ऑफ एनिमल की बात अगर किया जाएगा तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ब्रीड्स ऑफ एनिमल की जब बात करोगे तो ब्रीड्स ऑफ काउ की बात करते हैं, ठीक है, ब्रीड्स ऑफ काउ की बात करते हैं। अब इसको जो है बच्चों ओरिजिन के आधार पर दो भाग में बांटा गया है। ओरिजिन के आधार पर जो है देसी और उसके बाद एग्जॉटिक, ठीक है। एग्जॉटिक का मतलब क्या होता है, और देसी का मतलब क्या होता है, इंडियन ओरिजिन का। इंडियन ओरिजिन का जो होगा, भारतीय मूल का जो होगा, उसको हम लोग क्या कहेंगे, देसी कहेंगे। भारतीय मूल के जो भी पशु होंगे भारतीय मूल को, उनको हम लोग जो है देसी कहेंगे। और दूसरा क्या होगा तो from other country, other country यानी कि दूसरे देश से, ठीक है, दूसरे देश से।
अब जब बात दूसरे देश की होगी तो इसमें आंसर आपका क्या हो जाएगा, एग्जाम्पल भी दो चार नोट कर लेते हैं। जर्सी हो गया, हॉलस्टीन फ्रीसियन हो गया, उसके बाद जो है आपका ब्राउन स्विस हो गया, ये सब हमारे क्या है, एग्जॉटिक ब्रीड्स हैं। अब बात जब इंडियन की होगी तो गिर हो गया, साहिवाल हो गया, है ना, देवनी हो गया, उसके बाद जो है हम लोग यहाँ पे साहिवाल हो गया, रेड सिंधी हो गया, थरपरकर हो गया, अमृत महल हो गया, ये सब हमारे क्या है, अलग अलग ब्रीड्स हैं जो इंडियन ओरिजिन के हैं, ठीक है, क्लियर। हिमांशु गुप्ता का डाउट आ गया है, जय कि सर पेपर में 50 क्वेश्चंस मिलेगा और 50 में से 40 करना होगा, तो सर मैं कोई भी क्वेश्चन स्किप कर देता हूं तो बाद में स्किप करने वाले क्वेश्चंस फिर से आएंगे ना क्वेश्चंस हल करने के लिए। हाँ देखो, जब आपको जो है जैसे वहाँ पे तीन चार ऑप्शन रहता है, अगर आप वहाँ पे रिव्यू के लिए मार्क कर दिए तो बाद में आप रिव्यू भी कर सकते हो। जैसे आप कभी भी कोई भी क्वेश्चन नंबर कर रहे हो वो बैक करके आप उस दूसरे क्वेश्चन नंबर पे जा सकते हो जो आपने नहीं सॉल्व किया, ठीक है। आएगा आएगा, क्योंकि पहली बार पेपर दोगे ना तो घबराओ मत, आए आता है बाबू, वहाँ पे आपके पास ऑप्शंस रहते हैं कि जब भी आप वहाँ दे रहे हो पेपर, आपने क्वेश्चन जो कुछ नहीं सॉल्व किया, आपने स्किप कर दिया, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले गए, तो आपके पास ऑप्शन रहता है कि आप पुनः जो है पुराने क्वेश्चन पे आओ, ठीक है, उसके लिए आप मत परेशान होइए, आते हैं इस तरह के क्वेश्चंस, ठीक है। हाँ, ये सब जो एनिमल्स है बच्चों, ये सारे चीज़ जो आपके ओरिजिन के आधार पे हमने बता दिया। अब जो है बच्चों यहाँ पे ओरिजिन के बाद हम लोग बात करेंगे आपके साथ पर्पस के आधार में। किसके बारे में बच्चों? पर्पस के आधार में। अब जब पर्पस की बात होगी तो पर्पस यानी कि क्या होगा, उत्पत्ति स्थान या उद्गम स्थल के आधार पर। ये उद्गम स्थल के आधार पर था। अब बात होगी उपयोगिता के आधार पर। किसके आधार पर बच्चों? यहाँ पे अब बात होगी उपयोगिता के आधार पर। उप उपयोगिता के आधार पर जो है बच्चों हम लोग तीन भाग में इसको बांटते हैं। एक बांटते हैं मिल्च ब्रीड। मिल्च ब्रीड मतलब दुधारू पशु, दुधारू नस्ल। उसके बाद दूसरा हम लोग बात करेंगे यहाँ पे ड्राफ्ट ब्रीड, या फिर इसको हम लोग ड्राउट ब्रीड भी कहते हैं, यानी कि इसको हम लोग हिंदी में क्या कहेंगे, भारवाही नस्ल कहेंगे। क्या कहेंगे बेटा? भारवाही नस्ल कहेंगे। उसका तीसरा जो बात है वो है हमारा डुअल पर्पस ब्रीड, यानी कि दो प्रयोजनीय नस्ल।
दो प्रयोजनीय नस्ल, ठीक है। अब यहां तक बच्चों चीजें बात क्लियर हो गई आपकी, दुधारू नस्ल है ना, भारवाही नस्ल और आपका जो है डुअल पर्पस ब्रीड। अब जब बात होगी बच्चों यहाँ पे मिल्च ब्रीड का, तो इसका काम क्या होगा, मिल्क प्रोडक्शन के लिए, मिल्क प्रोडक्शन के लिए, है ना। दूसरा ड्राफ्ट ब्रीड है, यानी कि ये क्या होगा, तो ट्रांसपोर्टेशन के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए, है ना। इसमें क्या होगा, मेल जो होगी वो हट्टा कट्टा होगा, है ना। ड्राफ्ट ब्रीड में जो नर होगा वो हट्टा कट्टा होगा और जो फीमेल होगी उसकी मिल्क प्रोडक्शन क्या होगी बच्चों, कम होगी, ठीक है। अब अगर मिल्क प्रोडक्ट में देखेंगे तो इसमें मेल जो है ढीला ढाला होगा, लेकिन फीमेल की जो मिल्क प्रोडक्शन होगी वो ज़्यादा होगी, ठीक है। तो उस बेसिस पे आपका क्या हो जाएगा, मिल्क प्रोडक्शन यानी कि दुग्ध उत्पादन। अब यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ पे for both purpose, for both purpose, milk and transportation, for both purposes, दोनों पर्पस के लिए, यानी कि एज अ मिल्क प्रोड्यूस करने के लिए भी हम लोग इसको यूज करेंगे और दूसरा जो है हम लोग क्या यूज करेंगे बच्चों यहाँ पे एज अ ट्रांसपोर्टेशन, माने कि यहाँ पर जो है बच्चों आपके दोनों ही चीजें यहाँ पे मेजर रोल प्ले करेगा। आपका जो मेल होगा वो एज अ ट्रांसपोर्टेशन यूज होगा और जो फीमेल होगी वो भी अच्छा खासा मात्रा में जो है दूध उत्पादन कर लेगी। तो इस वजह से ये हमारा जो है बोथ पर्पस वाले जो होंगे डुअल पर्पस ब्रीड कहलाएंगे, ठीक है। अब जैसे डुअल पर्पस ब्रीड में आपका जो है हरियाणा हो गया, बेस्ट डुअल पर्पस ब्रीड माना जाता है। हरियाणा जो है आपका क्या है, बेस्ट डुअल पर्पस ब्रीड, ये भी नोट कर लीजिए। हरियाणा जो है काऊ का क्या होता है, हरियाणा जो है बेस्ट डुअल पर्पस ब्रीड माना जाता है। हरियाणा जो है आपका क्या माना जाता है, तो बेस्ट डुअल पर्पस ब्रीड माना जाता है, बेस्ट डुअल पर्पस ब्रीड, यानी कि बेस्ट डुअल पर्पस ब्रीड मतलब जो है सर्वोत्तम दो प्रयोजनीय नस्ल माना जाता है। ये क्या माना जाता है बच्चों, सर्वोत्तम दो प्रयोजनीय नस्ल, दो प्रयोजनीय नस्ल, दो प्रयोजनीय नस्ल, है ना, सर्वोत्तम दो प्रयोजनीय नस्ल जो है इसको हम लोग कहते हैं। क्लियर है। यहाँ पर आगे बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट पॉइंट के तरफ। सर्वोत्तम दो प्रयोजनीय नस्ल के बाद जो मिल्च ब्रीड की अगर बात करोगे तो आपका साहिवाल हो गया, गिर हो गया, है ना, रेड सिंधी हो गई, ये सब हमारे हो जाएंगे। इसी तरीके से अगर हम ड्राफ्ट ब्रीड की बात करेंगे, थरपर ये सब, है ना। तो आगे चलिए अब बात करते हैं वन बाय वन सारे नस्लों के बारे में। आपके पास यहाँ पे डायग्राम्स भी लगे हुए हैं ताकि आपको पहचानने में दिक्कत ना हो। और दूसरी चीज़, यहाँ पे जो भी चीज़ों को, जो भी पार्टिकुलर पॉइंट्स को मैं हाईलाइट करूँगा, सिर्फ उन्हीं पॉइंट्स पे आप बेसिकली ध्यान देंगे, पूरी चीज़ें और पूरी पंचायत जो आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं गिर। अब देखो यहाँ पे जो भी नस्ल मैं बताऊंगा उसके बारे में तीन पॉइंट्स मुख्य रूप से आपको दिमाग में बैठाना है। बाकी कहानी कथनचित ये पूरा पूरे देखने की जो की जरूरत नहीं है, पूरी कहानी रामायण जो है पूरा अभी पूरे इसके बारे में ज्ञान लेने की जरूरत नहीं। बस आप क्या करिए, बस थोड़ा सा पार्ट जो तीन इंपॉर्टेंट बुदाओं की बात करता हूं मैं, उन्हीं तीन बुदाओं को स्पेशली रूप से आप अपने ऊपर कमांड रखिए, ठीक है। जैसे सिंपल, जैसे कोई भी नस्ल पढ़ रहे हो एक्स वाई जेड, तो जो भी नस्ल आप पढ़ रहे हो उसमें आपको सिंपली क्या करना है बच्चों, सिंपल आपको क्या समझना है यहाँ पे कि जो भी नस्ल आप पढ़ रहे हो उसमें एक चीज़ जानिए कि जैसे उसका उत्पत्ति स्थान क्या है, यानी कि वो जो पार्टिकुलर नस्ल है उसका उद्गम स्थल कहाँ है, कहाँ से उसकी ओरिजिन हुई है, ठीक। दूसरा चीज आपको मुख्य रूप से ध्यान देना है कि उसकी उत्पत्ति जहां से भी हुई है उसके साथ साथ उसके अंदर क्या विशेष क्वालिटी है। जैसे किसी का कान लटकनुमा रहता है तो कोई दौड़ते हुए तेज दौड़ता है, तो कोई दूध उत्पादन अच्छा करता है, तो किसी के दूध जो है सबसे मीठी लगती है। तो इस तरह के विशेषताएं जो रहती है स्पेशल कैरेक्टर किसी ब्रीड के अंदर, उस स्पेशल कैरेक्टर को आपको जो है पहचानना है, उस कैरेक्टर को ध्यान देना है। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि वो किस पर्पस के लिए ग्रो हो रहा है, जैसे ग्रो किया जा रहा है, कैसे मिल्क के लिए किया जा रहा है, कि आपका भारवाही के लिए किया जा रहा है, कि डुअल पर्पस के लिए किया जा रहा है, ये चीज़ आपको दिमाग में बैठाना है। बस जब ये तीन चीज़ दिमाग में रख लोगे तो आपके नस्ल से रिलेटेड किसी भी तरह के क्वेश्चन आपसे नहीं छूटेंगे, ठीक है। तो जैसे बात करते गिर, तो गिर को हम लोग भदावरी, देसान और गुजराती भी कहते हैं। अब गुजराती या काठियावाड़ी कहते हो। अब यहाँ पर एक चीज़ जान लो कि it is originated in the Gir forest of South Kathiawar in Gujarat. Gujarat की जो साउथ काठियावाड़ क्षेत्र में जो गिर की जंगलें हैं वहां पर जो है ये हमारा पाया जाता है गिर गाय। और इसकी जो गिर गाय है ना बहुत अच्छी क्वालिटी की मानी जाती है, हट्ठा कट्ठा होती है। इसकी कलर जो है देखोगे तो व्हाइट विथ डार्क रेड और चॉकलेट ब्राउन कलर की होती है। कौन सी कलर की होती है? तो चॉकलेट ब्राउन पैचेज जो है यहाँ पे रहता है और व्हाइट कलर की स्किन भी जगह जगह पे रहता है, चमक रहा है, ठीक है। देखो इस तरीके से। दूसरा चीज जो इसका हॉर्न रहता है, सिंग जो रहता है वो पेकुलियरी कर्व्ड नेचर का रहता है, ठीक है। कर्व्ड मतलब जो है आपका मुड़ा हुआ रहता है। सिंग जो है इसका पेक्युलरी क्या होता है बच्चा, कर्व रहता है, यानी कि मुड़ा रहता है, जो कि कैसा अर्ध चंद्रमा, जैसे आपका जैसे चंद्रमा के आकार देखते हो ना इस तरीके से जब हाफ मून रहता है तो इस तरीके से, तो ये हाफ मून अपीयरेंस देता है। तो half moon appearance of horn is the special attributes of which of the following breeds of animal, तो आंसर will be गिर। उसके बाद बात करते हैं मिल्क प्रोडक्शन जो है आपका 1200 से पंद्रह अठारह सौ के जी, और this breed also known for disease resistance and hardiness, क्योंकि जब देखोगे आप गिर गाय ना तो बहुत हट्ठा कट्ठा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान देना है प्रमुख रूप से इन सब पॉइंट्स के कि इसकी उत्पत्ति स्थान कहाँ से थी, तो भैया और साथ में जो है ये हमारा कैसा है, तो मिल्च ब्रीड है। कैसा है? मिल्च ब्रीड है। मिल्च ब्रीड का मतलब क्या होगा कि दुग्ध प्रयोजनीय नस्ल है। क्या है? दुग्ध प्रयोजनीय नस्ल है, दुग्ध प्रयोजनीय नस्ल है, दुग्ध प्रयोजनीय, दुग्ध प्रयोजनीय नस्ल है, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा कि दुग्ध प्रयोजनीय है। अब उत्पत्ति स्थान कहाँ से हुई भैया, तो उत्पत्ति हुआ इसका गिर जंगल गुजरात से। उसका रंग कैसा होता है, तो चॉकलेट ब्राउन व्हाइट कलर के होते हैं, पैचेज चॉकलेट ब्राउन का रहता है। इसकी स्पेशल खास बात क्या है कि इसकी जो सिंग है वो अर्ध चंद्रमा के आकार का रहता है, हाफ मून शेप का, कर्व्ड रहता है, और साथ में जो है ये डिजीज रेसिस्टेंट और हार्डी नेचर की होती है, हट्टा कट्ठा देखने में भी लगता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है जैसे गिर की जंगलों में उत्पन्न हुआ, ठीक है, गिर की जंगलों में उत्पन्न हुआ, पहला पॉइंट इसको। उसके बाद दुधारू नस्ल है, ये कैसा नस्ल है, ये हमारा दुधारू नस्ल है, दुधारू नस्ल है, ठीक है, यानी कि दुग्ध उत्पादन में प्रमुख रूप से यूज होगा। उसके बाद जो है इसका आधा चंद्रमा की उपस्थिति होती है, सिंग जो है घुमावदार होता है, अजीब सिंग अजीब रूप से घुमावदार होते हैं। दुग्ध उत्पादन 1200 से 1800 केजी जो है आपका प्रति बयात करती है। प्रति बयात या प्रति स्तनपान मतलब क्या होता है कि जो एक बार गाय प्रेग्नेंट हुई, उसके बाद उसने बच्चे बछड़े को जन्म दिया, उसके बाद से लेकर जो उसकी पूरी टाइम ड्यूरेशन रहती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, मुख्य रूप से उसको यहाँ पे हम लोग बात करते हैं तो ये हमारा क्या कहलाता है, लैक्टेशन पीरियड कहलाता है, यानी कि दुग्ध काल कहलाता है, ठीक है। अब अगला बात करते हैं रेड सिंधी। रेड सिंधी में भी हम लोग बस अब बात करेंगे उन्हीं सब पॉइंट्स के बारे में। रेड सिंधी हमारा कैसा ब्रीड हो जाएगा बेटा, तो मिल्च ब्रीड हो जाएगा, यानी कि दुग्ध प्रयोजनीय नस्ल हो जाएगा। अब इसकी उत्पत्ति स्थान हम लोग क्या कहेंगे, तो सिंध रीजन ऑफ पाकिस्तान या Karachi region and Hyderabad region of Pakistan से, ठीक है। अब कहोगे सर ये आपने तो देसी बताया, लेकिन ये तो पाकिस्तान में है बाबा। तो देखो भैया, जब बात उत्पत्ति स्थान हुई थी आपकी गायों की, तो उस समय जो India Pakistan and border was not differentiated. और दूसरी चीज, जब भी हम उत्पत्ति स्थान की बात करते हैं तो पूरा जैसे आपने एग्रोनॉमी में भी देखा होगा, South East Asia, South West Asia, इससे पूरे थोड़े वाइडर रेंज को कवर किया जाता है। तो इस वजह से हम लोग यहाँ पर जो है इंडिया की जो एरिया है ना, वो adjoining areas of Pakistan, that is also considered as the Asian region. तो एशियन रीजन या फिर अपने आसपास के क्षेत्र को जो हम लोग क्या करते हैं, इंडियन ओरिजिन का ही कंसिडर किया जाता है। Colour is red with shade varying from dark red to light white colour का जो है यहाँ पे कलर शेड जो है आपकी dark red with shades varying from dark red to light colour के जो है शेड्स वहां पे प्रेजेंट होते हैं। शेड्स मतलब छा, ठीक। उसके बाद मिल्क यील्ड जो होगी वो आपका कितना होगा, एक 1250 से 1800 लीटर होगा। और bullocks despite lethargic slow can be used for field work, है ना। इसके जो बैल है वो लेथार्जिक मतलब क्या होता है, सुस्त। जैसे बहुत से लोग देखते होंगे एग्जाम CUET आने के लिए 4 महीना बाकी है, लेकिन अभी भी सुस्त पड़े रहते हैं कि अरे पढ़ेंगे पढ़ेंगे, अभी तो 2 महीना में कर लेंगे, इस तरीके से सुस्त पढ़ना। तो वो जो है बच्चों, सुस्तता जब होती है ना तो आपके लिए जानलेवा हो सकती है। जानलेवा मतलब आपको अच्छे कॉलेज नहीं पहुंचाने के लिए आपके लिए जो एक बाधा का काम कर सकते हो। तो भले ही यहाँ पर भी इसके जो नर होते हैं, जो इसके मेल होते हैं, बुलॉक्स जो होते हैं, वो लेथार्जिक होते हुए भी जो है ये हमारा फील्ड वर्क वगैरह के लिए इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगला बात करते हैं साहिवाल। साहिवाल की उत्पत्ति स्थान क्या है, तो मॉन्टगोमेरी पाकिस्तान, मॉन्टगोमेरी रीजन जो है आपका पाकिस्तान का, वो हमारा साहिवाल की उत्पत्ति स्थान है। और साहिवाल से रिलेटेड दो चार चीजें बहुत इंपॉर्टेंट आपको क्या जानना है कि इसकी जो मिल्क प्रोडक्शन देखोगे, हाईएस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग देसी ब्रीड है, ठीक है। मिल्क प्रोड्यूसन में देखोगे तो हाईएस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग देसी ब्रीड है। आपका डायग्राम भी यहाँ पे लगा हुआ है साहिवाल का, आप देख सकते हो। बहुत ज्यादा हट्ठा कट्ठा नहीं होती है गिर गाय की तरह, लेकिन हाईएस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग होती है, सबसे ज्यादा दूध देने वाली देसी नस्ल। अगर कोई क्वेश्चन पूछता है तो हाईएस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग देसी ब्रीड कोई क्वेश्चन पूछ दिया तो आंसर क्या हो जाएगा भैया? आंसर हो जाएगा साहिवाल। और दूसरा चीज, जैसे कभी क्वेश्चन पूछा कि सबसे मीठी दूध किसकी होती है, यानी कि सबसे ज्यादा स्वीटेस्ट मिल्क किसका होता है, तो ये भी आंसर आपका क्या हो जाएगा बेटा? स्वीटेस्ट मिल्क भी आपका आंसर हो जाएगा साहिवाल का ही होता है। अब एक चीज बताइए, कोई बता सकता है क्या कमेंट सेक्शन में कि साहिवाल का दूध जो है सबसे मीठा क्यों होता है? ठीक है, अब ऐसा कोई आंसर मत देना कि सर ये चीनी खा के दूध देती है, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये बताइए कि साहिवाल की जो है दूध में क्यों सबसे ज़्यादा मिठास या फिर स्वीटनेस क्यों ज़्यादा होती है? कोई कमेंट सेक्शन में बता सकता है क्या? फटाफट बताइए साहिवाल की स्वीटेस्ट मिल्क होने का रीजन क्या है। दूसरा बात करते हैं मॉन्ट, इसको जो है लोला या फिर लूज स्किन या मुल्तानी स्किन भी कहते हैं इसको। तो इस तरह से ढीला ढाला इसका शरीर होता है। जैसे ये देखो, यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पे ड्यूलैप जो है इसका, यहाँ पर देखिए साहिवाल की जो यहाँ पे गले के नीचे जो गल कंबल वाला पार्ट है वो आपका ढीला ढाला रहता है, ठीक है, उतनी ज़्यादा जो है वो टाइट नहीं। सबसे मीठा मिल्क, बिल्कुल जितेंद्र कुमार सही बता रहे हो, लेकिन आंसर ये नहीं था कि क्यों मीठा होता है, ये बताया पूछा गया था, ठीक है। लैक्टोज कंटेंट ज़्यादा रहता है, very good Aditya Khushboo Pal, target BHU highest lactose के कारण से, बहुत शानदार, ठीक है। तो यहाँ पर जो है स्वीटेस्ट मिल्क क्यों होता है, तो इसमें जो एक और चीज़ क्या नोट करोगे, highest lactose content, highest lactose content, lactose की मात्रा जो है बेटा आपका सबसे ज़्यादा हो जाएगा, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, हाईएस्ट लैक्टोज कंटेंट की वजह से जो है साहिवाल को हम लोग इस तरीके से कंसिडर कर रहे हैं, ठीक। अब अगला बात करते हैं बच्चों, यहाँ पे इसकी जो बात करेंगे तो बेस्ट इंडिजीनियस डेयरी ब्रीड है, सबसे अच्छा जो है ये माना जाता है साहिवाल, क्योंकि इसके जो है स्वीटेस्ट मिल्क भी है, चीनी की मात्रा भी इसके दूध में सबसे ज़्यादा होता है, लैक्टोज की मात्रा, और लैक्टोज को ही हम लोग क्या कहते हैं, मिल्क शुगर कहते हैं, ठीक है। लैक्टोज को ही क्या कहा जाता है बेटा, लैक्टोज को ही मिल्क शुगर कहा जाता है, ठीक है, मिल्क शुगर कहा जाता है। तो इस पॉइंट को भी नोट कर लीजिए। और यही मिल्क शुगर की प्रेजेंस ज़्यादा होने की वजह से इसकी दूध जो है वो मीठी लगती है, ठीक है। और लोला स्किन भी किसी किस नस्ल का स्पेशल खासियत है, ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया था। तो लोला स्किन या लूज स्किन, ढीली ढाली स्किन जो है हमारा किसका खासियत है, तो ये जो हमारा आंसर हो जाएगा साहिवाल, ठीक है। तो symmetrical body having loose skin, ठीक है, सिमेट्रिकल मतलब जो शरीर आपका एक समान जो है डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा। और एक चीज जो मैं तुम लोगों को कुबर की बात कर रहा था, तो यहाँ पर देखो ये जो पार्ट है ना ये उठा हुआ है, दिख रहा है कुबड़, और ये हमारा कौन सा नस्ल है, देसी नस्ल। देसी नस्लों में गायों में जो है आपकी कुबड़ की उपस्थिति होती है, लेकिन जैसे हम बात करेंगे विदेशी नस्लों की तो वहां पर जो आपके किसी भी तरह का कुबड़ की उपस्थिति जो है नहीं होता है। इस चीज को आपको नोट करना है, ठीक। अगला बात करते हैं नेक्स्ट नस्ल के बारे में। अगला नस्ल है बच्चों indigenous draft breed. Draft breed का मतलब समझते हो, भारवाही नस्ल, ठीक है। अब यहां पर देखोगे, कहोगे सर ये गाय तो बहुत ज़्यादा दुबला पतला लग रहा है। तो भैया ये मेल और फीमेल के हिसाब से हम लोग देखते हैं ना, तो यहाँ पर जो है ये हमारे फीमेल काउ को फोटो ली गई है। और आपको पता है कि जो हम लोग बात करते हैं ड्राफ्ट ब्रीड की, तो उसमें जो फीमेल काउ होती है, फीमेल जो होती है वो आपका हट्टा कट्ठा नहीं होती है और दूध उत्पादन भी बहुत ज़्यादा नहीं करती है। लेकिन यहाँ पर जो मेजर रोल प्ले करता है वो उनके बुलॉक्स यानी कि बैल मेजर रोल प्ले करता है। वो कैसे, तो वो आपका भारी वगैरह को उठाना हुआ एक जगह से दूसरे जगह, या फिर किसी भी तरह के जैसे मीन ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को चलाना हुआ, बैलगाड़ी वगैरह आपने देखा होगा, तो इन सब चीज़ों को चलाने के लिए, या फिर खेत वेत जैसे हम लोग हार्वेस्टिंग करते हैं धान गेहूं की, तो अब तो खैर बहुत जगह पे आपके जैसे थ्रेसर आ गए हैं, हार्वेस्टर, कंबाइन हार्वेस्टर आ गया जो एक ही बार में आपका पूरा प्रोसेस करके अनाज फेंक देता है और इधर धूल भूसा वगैरह अलग कर देता है। लेकिन पहले जब मैं छोटा था, या फिर आप लोगों में से भी कुछ लोगों ने देखा होगा, पहले जो है क्या होता था, हम लोग के बचपन के टाइम पे एक बड़ी सी ओपन फील्ड में जो है आपका एक बीच में एक पिलर गाड़ा जाता, उसमें बहुत सारे बैल को जो एक लाइन से ऐसे करके बांध दिया जाता था और वो बैल को जो है यूज करके वो थ्रेसिंग का कार्य भी कंप्लीट करवाते थे। तो इस तरह के मैनुअल वर्क्स जो होते हैं, इस तरह के जो हेवी वर्क्स होते हैं, भारी कार्य होता है, इन सब के लिए जो है हम लोग भारवाही नस्ल का यूज करते हैं। तो भारवाही नस्ल में एक जो नस्ल हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे हैलिकर, हलीकर जो है इसका उत्पत्ति स्थान कहाँ है, तो कर्नाटका है। और ये कलर कौन सा हो जाएगा, तो ग्रे से डार्क ग्रे कलर का होता है। अब कहो सर ये व्हाइटिश कलर दिख रहा है, तो व्हाइट और इसमें जो है ग्रे कलर का जो है यहाँ पे पैचेज जो है यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं, ठीक। इसके शरीर पे जगह जगह पे आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। उसके बाद बात करेंगे best known for its draught capacity on trotting ability के लिए, ठीक है। जो आपके जो मूवमेंट्स होती है इन सब के लिए जो है इसको जाना जाता है, ठीक है, अच्छी तरह से जानी जाती है। ट्रॉटिंग क्षमता के लिए जो है मुख्य रूप से आपका ये जाना जाता है। तो अगर क्वेश्चन पूछेगा कि कौन सा नस्ल जो है गाय की ऐसी है जो मुख्य रूप से आपकी ट्रॉटिंग वर्क के लिए या फिर ट्रॉटिंग एबिलिटी के लिए जाना जाता है, तो उसमें आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, हेलिकर हो जाएगा, ठीक है। तो कुल मिला के बच्चों आज की लेक्चर जो था उसमें हम लोग प्रमुख रूप से इतना ही नस्ल के बारे में बातें करेंगे। इसके अलावा जो भी आपके सिलेबस में दिया गया है, ठीक है, पोल्ट्री, बफेलो और काउ की नस्ल, इन सारे चीज़ों को जो है कल कंप्लीट करते हुए कुछ एमसीक्यूज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो आपके CUET वगैरह में पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को एक बार फटाफट रिवाइज कर लीजिएगा आप लोग, और फिर जो है मिलेंगे बच्चे आपके साथ कल के लेक्चर में, जहाँ पे बातें होंगी Animal Husbandry और ब्रीड्स ऑफ एनिमल्स को जो है कल हम लोग कंप्लीट करके अदर एस्पेक्ट्स में Animal Husbandry के एंटर करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, धन्यवाद।